लोग कहने लगेंगे कि वो जादवी या रहस्यमाई है सिर्फ इसलिए कि बोध का अलग आयाम खुल गया है अगर आप अपनी उर्जा प्रणाली को उसकी उच्चतम संभावना तक सक्रियं करें तो सौंपना स्वभाविक रूप से होता है अगर आपके 84 चक्र सक्रिये हैं तो आपने बहुत सारी सिमाएं पार कर ली हैं जो आम तोर पर लोग सोचते हैं कि अतिमानवी है नमस्कार सद्गुरू मैं जानना चाहती हूँ कि गुरु योगिक ज्ञान या जानकारी अपने शिश्यों तक कैसे पहुँचाते हैं वे ट्रांस्मिट कैसे करते हैं ये कैसे किया जाता है ये काम कैसे करता है एक बिनातार वाले माईक की तरह देखिए बिनातार के आप पहुंचा पा रही है आप में काफी शमता है ये हो रहा है है ना तो तरीका क्या है देखिए शरीर में मौझूद 114 चक्रों की बात करें तो चक्र शब्द का अर्थ है पहिया लेकिन हम जिसकी बात कर रहे हैं वो है शरीर की नाडियों या उर्जा मार्गों का मिलन बिन्दू ये मार्ग हमेशा त्रिकोन के आकार में मिलते हैं पहिये का मतलब है गोल निश्च दूरूप से त्रिकोन आकार वाले पहिये ज्यादा जैजी दिखेंगे है ना क्या वो अच्छे देखेंगे वो हमेशा त्रिकोन के आकार में मिलते हैं लेकिन हम उन्हें चक्र कहते हैं क्योंकि जब हम उन्हें किसी में देखते हैं तो वो गोला कार ज्यादा देखते हैं क्योंकि वो एक विशेश आयाम की उर्जा फैलाते हैं क्योंकि वे फैलाते हैं और हर फैलाव हमेशा गोलाकार में होता है आप एक जील में ट्रिकोण पथर भेंके, फिर भी लहरें गोलाकार होती है है न? इसी तरह से ये एक ट्रिकोण है, पर जब हम इसे देखते हैं, तो ये गोल होता है और एक और चीज़ है, कि ये एक आयाम से दूसरे तक गती दर्शाता है हम कहते हैं कि ये एक चक्र है, क्यूंकि ये आपको उस पार ले जाता है तो प्रणाली में 114 चक्र है, मुख्य चक्र, और भी चक्र है मुख्य चक्र जिन पर काम किया जा सकता है, वो 114 है इन 114 में से दो बहुत एक शरीर के बाहर होते हैं 112 शरीर में होते हैं इन 112 में से चार के बारे में ज्यादा कुछ नहीं करना होता यानि अगर आप बाकी के चक्रों पर काम करें तो ये अपने आप जागरोत हो जाएंगे इन पर काम करने के लिए प्रणाली की जरूरत नहीं तो 108 वो चीजें जिन पर असल में काम किया जा सकता है तो ध्यान के 114 सिस्टम है आदी योगी ने 112 अलग-अलग तरीके सिखाए आत्म ग्यान पाने के तो जब वो साथ रिशियों सब्त रिशियों के साथ बैठे वो बता रहे थे कि इनसानी मशीन काम कैसे करती है और इन 114 में से 112 के बारे में उन्होंने बताया 112 तरीके अपनी परम प्राकृति को पाने के पार्वती उनकी पत्नी जो इस शिक्षन को देख रही थी वो पहले ही आत्मग्यान पाच चुकी थी पर अब वो देख रही थी बस कारे करम में बैठी थी तो वो इससे देख रही थी और वो बोली कि और ज्यादा क्यूं नहीं हो सकते सिर्फ 112 क्यूं है और ज्यादा तरीके होने चाही शिव पूरी तरह से अपने काम पर केंद्रित थे जब पारवती ने ये बोला तो उन्होंने बस श्यू नकार दिया वो बोले और कोई तरीका नहीं है बस 112 है वो चिड़ गए कि इन साथ लोगों के सामने शिव ने उन्हें इस तरह से नकार दिया तो वो बोली और ज्यादा तरीके होने चाहिए शायद आप नहीं जानते वो बोले बस 112 है ये अशिश्टिता है आप जाएए तो वो बोली मैं और तरीके खोचूँगी और चली गई वो पहाणों में चली गई और बहुत प्रचंड तपस्या की और कई सालों के काम के बाद वो वापस आई शिव तब भी योग के अलग-अलग आयामों के बारे में बात कर रहे थे वो आई और उनकी पत्नी होने के नाते इतने समय के बाद आने पर वो आकर उनके पास बैठ सकती थी लेकिन वो एक सीड़ी नीचे बैठी ये दर्शाने के लिए कि वो असफल हो गई है तो ये उन दोनों के बीच की भाशा है वो नहीं चाहती कि सब तर रिशियों को पता चले कि वो असफल हो गई है लेकिन वो उन्हें बताना चाहती है कि वो असफल हो गई हैं तो वो आकर एक सीड़ी नीचे बैठी तो ये कहानी अलग-अलग आयामों में जाती है कि उन्होंने खुद को कैसे शामिल किया उनका इस्तेमाल ऐसे व्यक्ति के रूप में होता है जो संदेह खड़ा करती शिव इतनी जबरदस्ट शक्ति से आगे बढ़ रहे हैं कि ये साथ लोग पूरी तरह से विस्मित हैं तो वो वहाँ एक ऐसी इंसान है जो शिक्षा पाने के लिए प्रतिबद नहीं है जो संदेह उठाता रहता है क्योंकि जब कल किसी और को ये सिखाया जाएगा तो हर कोई शायद उतना प्रतिबद उतना केंद्रिय उतना ग्रहनशील ना हो जितना की ये साथ लोग थे तो सोभावी ग्रूप से उनमें संदेह उठेंगे तो वो ये संदेह उठाने लगी जो आम तोर पर लोग उठाते है तो ये 108 वो चीजे हैं जिसके साथ आप काम कर सकते हैं बाकी के चार बस खिल उड़ते हैं वो बोनस हैं अगर आप 108 के साथ अच्छे से काम करते हैं तो बाकी के चार खुद हो जाएंगे ये इनम की तरह है बाकी के दो वैसे भी हो जाएंगे अगर ये 112 हो जाएंगे तो बाकी के दो खुद ही खिल जाएंगे ये शरीर के बहुत एक धांची के भीतर नहीं है तो ये 108 ये 108 वो संख्या है जिसने इस प्रणाली में इसलिए अभिव्यक्ति पाई है क्योंकि 108 एक महत्व पूर्ण प्रक्रिया है या एक महत्व पूर्ण संख्या है सौर्य मंडल की रचना में सूर्य और धर्ती के बीच की दूरी सूर्य के व्यास की 108 गुना है चांद और धर्ती के बीच की दूरी चांद के व्यास की 108 गुना है कई रूपों में आप देखेंगे कि 108 अनुपात है सौर्य मंडल की रचना में यही वज़ा है वरना शायद हमारे अंदर 160 होते मान लीजे अगर हम मंगल पर पैदा हुए होते शायद हमारे अंदर 160 होते या जो भी आपको पुर्शों को जांचना चाहिए हाठ योग की महत्वपूर्ण चीज है लगातार ये स्विकार करना कि इस शरीर ने ये रूप लिया है और ये शरीर इस तरह की अभिव्यक्ति बना है इसका मुख्य कारण है कि कुमहार की चाक इस तरह है क्योंकि सौर्यमंडल ऐसा है इसलिए ये अभिव्यक्ति है तो आदियोगी ने बहुत स्पष्ट कहा है कि अगर इंसानी शरीर को और विक्सित होना है तो कुछ बड़े या प्रचंड बदलाव होने होंगे सौर्यमंडल की बनावट में सिर्फ तब इंसानी शरीर का धांचा बदलेगा क्योंकि ये पूरा विक्सित हो गया है बहुत एक धांचे के स्तर पर तो सौंपने की प्रक्रिया आसानी से हो सकती है अगर ये पूरा खुल गया हो अगर सभी 112 सक्रिया हो तो ट्रांस्मिशन आसान होता है आप चाहते हैं कि कहीं कुछ हो आपको वहाँ जाना नहीं पड़ता आप यहां बैठ कर वो कर सकते एक सामान्य जीवन जीने के लिए एक पूरा भौतिक जीवन जीने के लिए आपको सिर्फ 21 चक्रों की जरूरत होती है आपके शरीर के 21 चक्र अच्छे से काम कर रहे हो तो कोई नहीं सोचेगा कि आप में कोई कमी है आप एक पूरे इंसान होंगे बाकी की चीजें किस बारे में हैं बाकी की चीजें अगर खोल जाएं तो ये बोध के कई सतर खोल देती है वो बोध के ऐसे आयाम खोल देती है कि अचानक लोग कहेंगे कि ये जादूई है या रहस्यम आई है सिर्फ इसलिए कि बोध का अलग आयाम खोल गया है तो सिर्फ 21 की जरूरत है एक पूरा जीवन जीने के लिए बाकि सिर्फ बोध के उंचे आयामों के बारे में हैं कि आप बस इनसान नहीं है दूसरे लोगों की समझ में आप बिलकुल इनसान है ये इनसानी सिस्टम है क्योंकि ज्यादतर लोग नहीं खिलते देखिए फिलाल तमिल नाडू के नारियल पेड़ मुझे लगता है हमारे पेड़ों में 90 नारियल हर साल मिलते हैं प्रति पेड़ तमिल नाडू का एक बहतर तरीके से व्यवस्थित खेत 120 से 125 नारियल देता है केरल में यही नारियल का पेड़ 45-50 नारियल देता है यही नारियल का पेड़ करनाटक और पश्चिम बिंगॉल में 240-250 नारियल देता है खेती का फर्क है तमिल किसान काली कपास की जमीन में नारियल उगाने की कोशिश कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि ये सबसे उपजाओ जमीन है काली कपास की जमीन चावल, कपास और बाकी चीजों के लिए बहुत उपजाओ है नाकी नारियल के लिए नारियल वहां उगाया जाना चाहिए जहां कुछ हद तक मिट्टी में थोड़े छोटे पत्थर हो यहां अगर आप देखें तो यह मिट्टी टूथपेश जैसी है जब आप इस जमीन की सिचाई करते हैं तो स्थिती बहुत अच्छी होती है एकदम से नारियल का पेड़ जीवन को महसूस करता है और अपनी जड़े फैला देता है जब यह सूखता है तो काली कपास की जमीन इतनी जबरदस तरीके से सिकुडती है आप देखेंगे दरारे आ जाती है तो यह सभी जड़ों को दबा देता है जड़ों के सिरे कुछ ले जाते है और यह बढ़ नहीं पाता हर बार यह जड़ों को बढ़ाता है और मिट्टी सूखने पर इसे पीड़ा पहुंचती है इसके लिए कुछ पत्थरीली जमीन की जरूरत है आप यह आजमा सकते हैं आप पत्थर का एक छोटा सा टुकड़ा अंदर रखें जमीन के दो फीट नीचे उसे पानी दें पंदरा दिन बाद उसे खोलें सब कुछ सूख जाएगा सिर्फ पत्थर के ठीक नीचे थोड़ी सी नमी होगी तो हमेशा नारियल का पेड़ अपनी जड़ों के सेरे पत्थरों के नीचे रखता है क्यूंकि उसे पता है कि वहां हमेशा गीलापन होता है हमेशा नमी होती है और वो सुरक्षित रहेगा कुछला नहीं जाएगा इंसान के साथ भी ऐसा ही है इंसान अपनी पूरी ख्शमता में तब तक नहीं खिलेगा जब तक कि आप उसके लिए सही वातावरन नहीं बनाएं भीतरी और बाहरी पर सुभागे से मुख्य रूप से भीतरी क्यूंकि हम हिलते डुलते हैं हम पेणों जैसे नहीं हैं हम एक ही जगह खड़े होकर हमेशा एक ही वातावरन में नहीं रह सकते लेकिन ऐसे लोग हैं जो ये करते हैं भारत में ये संस्कृती है इसे एक शेत्र सन्यास कहते है शेत्र सन्यास मतलब हम एक दाइरा तै कर देते है मान लीजे यहां हम ध्यानलिंग को किंदर बनाकर एक दाइरा तै करते हैं हम कहेंगे यहां तक उर्जा बहुत ज्यादा है तो वो जो हर समय उसी में सराबोर रहना चाहते हैं वो एक संकल्प लेंगे कि वो इस दाइरे से बाहर कभी नहीं जाएंगे इस घेरे को वो कभी छोड़ कर नहीं जाएंगे वो हमेशा बस उसी में रहेंगे ये एक सरल बुद्धि मानी है एक नारियल पेड की तरहां अगर वो पहाड पर चढ़ना चाहे वो यहां काफी अच्छा उगता है लेकिन अगर आप उसे पहाड पर लगाएं तो एक दिन में वो खत्म होने लगेगा हवाएं क्या आप पहाड पर गए हैं अगर आप साथवे पहाड पर जाएं तो लगभग हर मौसम में हवाएं कम से कम 50 से 60 किलोमीटर की रफ्तार से आती है हवाओं के मौसम में ये 120 से 140 किलोमीटर प्रती घंटा हो जाती है अगर आप वहाँ खड़े हों तो ये आपको कहीं फैंक देगी ये इतनी शक्तिशाली है तो अगर ये वहाँ जाकर खड़ा होता है तो ये एक घंटा भी नहीं टिकेगा तो इसका यहां रहना बहतर है लेकिन पेड स्थिर होते हैं हम चलते फिरते हैं हमारे लिए एक बाहरी वातावरन बनाना जो हमेशा मददगार हो मुश्किल है तो कुछ लोग ये कदम उठाते हैं जिसे एक शेतर सन्यास कहते हैं वो स्थान से बाहर नहीं जाएंगे वो एक घेरा तै कर लेते हैं और बस वहीं रहते हैं तो क्यूंकि आप उस बाहरी वातावरन को सोखना चाहते हैं लेकिन भीतरी वातावरन सबसे महत्वपूर्ण हैं एक इनसान के लिए यानि वो अपनी भीतरी जगा कैसे रखता है मतलब वो अपने आसपास एक कवच बनाता है आप एक घेरा बनाते हैं अपने आसपास एक सुरक्षा घेरा ताकि आप जहां भी जाएं जहां तक आपका सवाल है आप हमेशा उसी वातावरन में होते हैं ये ऐसा है कि आप एक हवाई जहाज में जाते हैं वो 35,000 फीट उपर जाता है निश्चित रूप से आपका शरीर वहां जिन्दा नहीं रहेगा पर वहां आप एक घेरे में हैं एक दबाव से भरपूर कमरे में इसलिए आप ठीक रहते हैं सबमरीन के साथ भी यही है आप सागर में उस दबाव को नहीं ले सकते लेकिन आप सुरक्षित हैं इसलिए आप ठीक रहते हैं तो इसी तरह आप अपने आस-पास उर्जा का घेरा बनाते हैं कि आप जहां भी जाएं आप उसका हिस्सा नहीं बनते आप अपने ही घेरे में होते हैं जिसके साथ आप चलते हैं आप अपना कक्ष साथ लेकर चलते हैं आप किसी की जगा में नहीं गुसते आप अपनी छोटी सी जगा साथ लेकर चलते हैं जहां भी आप जाते हैं, वरना आप खुद पर सीमाएं डाल देते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण चीज ये है, कि सभी चक्रों के सक्रिये होने का मतलब है, आप आसानी से जो चाहें किसी को सौंप सकते हैं, समस्य हमेशा ग्रेंड शीलता की होती है, मैं ये कहता रहा हूँ, मैंने ध्यान मैता में ऐसे लोगों को दीखशा ज्यादा दी है, जिन्हें मैं कभी नहीं मिला या देखा, उन लोगों की तुलना में, जिनके साथ मैं बैठता हूँ और कारेकरम संचालित करता हूँ, हमने कारेकरम ज्यादा से ज्यादा कुछ करोर लोगों के लिए संचाल अगर वो कहीं बैटते हैं, तो उनका हर चीज का अनुभव दूसरों से कहीं बैटर होता है, पर उनमें से कई लोगों में इतना दिबाग नहीं है कि समझ पाएं कि वो स्वभाविक रूप से ध्यानमई हो रहे हैं, बिना किसी कोशिश के, किसी तरह से वो बैट पाते हैं, अ ग्रहन शीलता की समस्या है, ग्रहन शीलता पैदा करने के लिए बहुत काम करना है, तो आप यहां बैट कर, मान लीजे, आप एक रेडियो स्टेशन में हैं, तो आप आसानी से हवा में ट्रांस्मिट कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी के पास रेडियो नहीं हो, तो क्या फाइ रहे हैं, उससे क्या होगा? कुछ भी नहीं, है न? तो ये चीज हमेशा होती है, ट्रांस्मिट करने का लोगों पर कुछ असर होता है, तब भी जब कोई ग्रहन शीलता ना हो, लेकिन इससे ये अन्य आयामों तक नहीं पहुँचता, क्योंकि ग्रहन शीलता बिलकुल नहीं हैं, पत्थरों तक ट्रांस्मिट करना आसान है, इनसानों की तुलना में, मैं ये कोशिश नहीं कर रहा कि पत्थरों की तारीफ और आपका अपमान करूं, लेकिन पत्थर तक ट्रांस्मिट करना आसान है, क्योंकि कुछ किस्म के पत्थरों में जरूरी बहुत एक समगरता होती है लेकिन उनमें दिमाग नहीं होता, वो खुद को चीजों से दूर नहीं करते, देखी इनसानों के साथ समस्या ये है कि मुख्य रूप से उसने विचारों का इस्तिमाल करके अपनी कई स्वभाविक शमताइं खो दी हैं जो उसमें पहले ही थी, क्या लोग विचारों का इस्तिमाल करके आनंद नहीं खो रहें? क्या ऐसा नहीं? वो बच्पन में कैसे थे? क्या वो विचारों का इस्तिमाल करके अपने आनंद, प्रेम और स्वभाविक चीजों से दूर नहीं हो रहे? तो इनसान विचारों के एस्टिमाल से चीजें खो रहें इस वज़ा से आप उन्हें जो भी दें वो विचारों का इस्तिमाल करके उसे छोड़ देते आप आज उन्हें कुछ सिखाईए पंदना में आते हैं और हम उन्हें जबरदस्त अनुभव देते हैं वो वाकई शक्तिशाली होता है. हुफ, हर कोई अनुभव पाता है. वो शांदार और परमानद में होते हैं. लेकिन छे महने के बाद, वो विचारों का प्रयोग करके उससे बाहर आ जाते हैं. तो हर कोई ये नहीं जानता कि अपने विचारों का रचनात्मक तरीके से कैसे इस्तिमाल किया जाए मुक्य रूप से वो खुद को खोशाली से बाहर ले आते हैं वो बच्वन में काफी ठीक थे उन्होंने विचारों के इस्तिमाल से खुद को बिगाड लिया तो विचार हमेशा इंसानों के फाइदे के लिए काम नहीं करता ज्यादा तर लोग ये नहीं जानते कि इसका आपने खोशाली के लिए कैसे प्रयोग करें मुख्य रूप से लोग उसे अपने खिलाफ इस्तिमाल करते हैं अगर आप उर्जा सिस्टम को उसकी पूरी संभावना तक सक्रिय करें तो ट्रांस्मिट करना स्वभाविक होता है आपको पूरा रास्ता भी नहीं तैय करना पड़ता अगर आप 63 चक्र सक्रिय कर लें तो आप काफी शक्तिशाली तरीके से ट्रांस्मिट कर सकते हैं ये प्रतीख है तमिल संस्कृति का जो 63-9 मार पर आधारित है वो उन्हें 63 संत कहते हैं जिन्होंने तमिल संस्कृति को बड़े रूप में रूपांतरित किया वो हर किसी के जीवन में अध्यात्मा ले आए एक चीज है कि 63 लोग हो सकता है ज्यादा लोग रहें हो लेकिन प्रतीक बनाने के लिए उन्होंने वो लोग छोड़ दिये और सिर्फ 63 बताए आप किसी भी मंदर में जाएं आपको छोटी-छोटी मूर्तियां मिलेंगी 63 मूर्तियां क्यूंकि अगर आप में 63 चक्र सक्रिये हैं तो हम कहते हैं कि आप एक संथ हैं आप बनने लगे हैं शुरुआती संथ हैं अगर आप में 84 सक्रिये हैं तो आपने कई सीमाएं पार कर ली हैं जो आम तोर पर लोग सोचते हैं कि अतिमानवी हैं अगर आप 108 तक पहुंच जाएं इसका मतलब है कि आप पूरे वहां तक पहुंच गए 114 या पूरे सक्रिय होने का मतलब है आप और वो एक हो गए हैं कोई फर्क नहीं है अगर आप ग्रहनशील हो जाएं तो मुझे वहां आकर आपको चीजे समझाने की जरूरत नहीं किसी को आपको ये नहीं सिखाना होगा कि कैसे जुकना हैं क्या करना है आप इंसानी मशीन के बारे में सब कुछ जान जाएंगे सब कुछ इसके मूल से इसके परम तक